Hello guys, welcome to my channel Study Structure. आज हम डिस्कस करेंगे RRB NTPC के बारे में, जिसका एग्ज़ाम 15 दिसंबर से होने वाले हैं। ओके, इसके अंदर हम डिस्कस करने के करेंगे general awareness की सारी डिटेल के बारे में, और इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि general awareness को ओवरकम कैसे करा जाता है। ओके, लोग बोलते हैं कि general awareness के अंदर से हर कहीं से भी क्वेश्चन आ जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। जो डिटेल syllabus आपको दिया होता है official notification में, उसके अंदर से ही आता है। और आप अगर आप डिटेल डिटेल syllabus को देखेंगे तो आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आपको किस तरह से प्रिपरेशन करनी है, क्या पढ़ना है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको वही बताऊंगा। ये उसका पार्ट वन है। पार्ट टू के अंदर मैं इस वीडियो को कंप्लीट करूंगा। इसके अंदर मैं हाफ syllabus general awareness का डिस्कस करूंगा, हाफ नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा। इससे पिछली वीडियो के अंदर हमने एग्ज़ाम पैटर्न और syllabus के बारे में डिस्कस किया है। एग्ज़ाम पैटर्न की वीडियो एंड syllabus की वीडियो आप ज़रूर देखना, क्योंकि इसके अंदर आपको एक एक आइडिया मिलेगा और आपको पता चलेगा कि एग्ज़ाम के अंदर आने क्या वाला है। एंड एग्ज़ाम पैटर्न के अंदर मैंने आपको सब कुछ बताई है बताया C B T one, C B T two and C B T one के अंदर कितने कौन कौन से सब्जेक्ट आएंगे, कितने मार्क्स कैरी करेगा, सी बी टी टू के अंदर कौन सा कितने नंबर का आएगा और कितने मार्क्स कैरी करेगा, सी बी टी टू के लिए क्वालिफाई कैसे करना है, सी बी टी टू के बाद टाइपिंग टेस्ट और एप्टी कंप्यूटर एप्टीट्यूड टेस्ट किस किस पोस्ट के अंदर होएगा और वो किस तरह से प्रिपेयर करना है आपको, एंड सी बी टी टू किस पोस्ट के लिए किस तरह से होगा वो भी मैंने आपको बताया। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड मेडिकल वो भी बताया उसके अंदर मैंने। तो एग्ज़ाम पैटर्न की वीडियो आप ज़रूर देखना, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, तो उस वीडियो को आपको ज़रूर देखना है। एंड इस वीडियो के अंदर हम general awareness के बारे में डिस्कस करते हैं। ओके, सो ये general awareness का पूरा syllabus है आपका NTPC का। इसमें हम यहाँ तक इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। ये पोर्शन हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो हम डिस स्टार्ट करते हैं। तो current event, national, international importance, games and sports. Okay, पहले हम ये वाला स्टार्ट ये वाला शुरू करते हैं। विजिट ऑफ प्राइम मिनिस्टर, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहीं विजिट करा है या फिर किसी किसी और कंट्री के प्राइम मिनिस्टर ने हमारी कंट्री में विजिट करा है, तो उस विजिट को हमें याद रखना है। उसके इवेंट जो जो हुए हैं उसके अंदर वो भी याद रखने हैं कि या फिर प्राइम मिनिस्टर की जगह प्रेसिडेंट ने विजिट करा है, कि अदर मिनिस्टर ने विजिट करा है, उस चीज़ को याद रखना। अपॉइंटमेंट्स इन वर्ल्ड, जैसे अब किसी भी प्रेसिडेंट चेंज हुआ है, किसी भी कंट्री का प्राइम मिनिस्टर चेंज हुआ है, हमारे यहाँ पे कोई किसी कम किसी मिनिस्टर का पोर्टफोलियो चेंज हुआ है, कोई होम मिनिस्टर से फाइनेंस मिनिस्टर बन गया है या नया कोई मिनिस्टर बना है, फाइनेंस हुआ या आपका डिफेंस मिनिस्टर हुआ, उसके अंदर आपको ये अपॉइंटमेंट याद रखनी है। रेजिग्नेशन ऑफ लेबनान गवर्नमेंट। और इसके मैं दूसरे इवेंट भी बता दूँ, जैसे अभी करंट इवेंट में चल रहा है, अमेरिका के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, तो उसमें डोनाल्ड ट्रंप के अगेंस्ट कौन सी है और डोनाल्ड ट्रंप कौन सी पार्टी से बिलोंग करते हैं, अमेरिका के अंदर कौन कौन सी पार्टीज़ हैं। अमेरिका के अंदर दो पार्टी है, रिपब्लिक एंड डेमोक्रेटिक।
ओके, तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। और जो बिडेन है, जो उनके अपोनेंट है, डोनाल्ड ट्रंप के अपोनेंट कौन है? जो बिडेन। ओके, जो डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं और डोनाल्ड ट्रंप रिपब्लिक पार्टी के हैं। आपको ये भी याद रखना है कि अब्राहम लिंकन रिपब्लिक पार्टी के थे और जो बराक ओबामा थे वो डेमोक्रेटिक पार्टी के थे। तो ये आपको, ये लीडर्स आपको याद रखने, क्योंकि करंट में आपका यूएस में इलेक्शन चलने, चल रहे हैं, तो ये क्वेश्चन आ सकता है। Resignation of Lebanon government. Okay, Lebanon की कैपिटल क्या है? बैरूत। लेबनान कहाँ की कंट्री है? एक मिडल ईस्ट की कंट्री है और इसकी कैपिटल का नाम बैरूत है। यहाँ पे एक ब्लास्ट हुआ था, अभी आपने सुना होगा कि इसके कोस्ट पे एक ब्लास्ट हुआ था, उसके अंदर बहुत सारे लोगों की जान गई थी, उस वजह से उनकी पूरी गवर्नमेंट ने रिज़ाइन दे दिया था वहाँ से। तो ये एक मेजर इवेंट है जो आ सकता है, तो आपको ये ज़रूर याद रखना है। Who is winner in tournament of tennis, single, man, women, doubles. Okay, जो टूर्नामेंट होते हैं टेनिस के, ओपन, यूएस ओपन हो गया, फ्रेंच ओपन हो गया, ऑस्ट्रेलियन ओपन हो गया, विंबलडन हो गया, तो उसके अंदर सिंगल के अंदर मैन वुमेन के अंदर कौन विनर है, डबल्स के अंदर मैन वुमेन के अंदर कौन विनर है और जॉइंट में कौन विनर है, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। Winner, player rank, player, player of the year कौन है क्रिकेट के अंदर, बेन स्टोक्स, ये आपको याद रखना है। And all sports, last year IPL, current में आईपीएल चल रहा है तो लास्ट ईयर आईपीएल कौन जीता था? मुंबई इंडियंस जीती थी, ये आपको याद रखना है। मुंबई इंडियंस के अंदर ऑरेंज कैप किसको मिला था? फुटबॉल के अंदर गोल्डन शू किसको मिला था, ये आपको याद रखना है। ठीक है, हॉकी के सारे टूर्नामेंट याद रखने हैं। अभी जो वर्ल्ड कप हॉकी हुआ था उसके अंदर कौन जीता था वो याद रखना है। इंडिया के अंदर हुआ था, ये भी याद रखना है। करंट विनर ऑफ अवार्ड, ठीक है, अवार्ड के अंदर विनर याद रखने हैं आपको। नोबेल प्राइज़, अभी रिसेंटली नोबेल प्राइज़ दिए गए हैं, वो याद रखने हैं आपको, किस किस को दिए हैं। पद्मा अवार्ड, पद्मा अवार्ड कब अनाउंस होते हैं? छब्बीस जनवरी को अनाउंस होते हैं। ठीक है, national film award, Sahitya Akademi award, Khel Ratna film award किसको मिला है? नेशनल फिल्म अवार्ड उरी को। ठीक है, खेल रत्ना चार जनों को, चार प्लेयर को दिया गया है, जिसमें एक रोहित शर्मा भी है, ये आपको याद रखना है। ओके, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, कम से कम थ्री टू फोर मार्क्स इसके अंदर से आते हैं, आराम से क्वेश्चन इसके अंदर से आते हैं। और ये कुछ ज़्यादा बड़ी बात नहीं, जो करंट इवेंट, करंट इवेंट चल रहे हैं उनको ही आपको याद रखना है। Next, art and culture. Art and culture के अंदर आपका, Art and Culture के अंदर क्या आता है? इंडियन सिविलाइजेशन। इंडियन सिविलाइजेशन के अंदर दो मेजर साइट तो आपको दो क्या तीन पता होगी, हड़प्पा होगी, मोहनजोदारो होगी और आपकी लोथल होगी। लोथल आपकी मेजर पोर्ट था हड़प्पा सिविलाइजेशन के अंदर। ठीक है, एंड मोहनजोदारो होगी एंड अदर साइट्स भी है, उनको भी आपको याद रखना है। धोलीवारा हो गई, इस तरह से सात आठ साइट है जो मेजर है, उनको याद रखना है और ज़्यादा याद नहीं रखना है, और कहाँ पे है वो साइट याद रखना है बस। ठीक है, टेम्पल आर्किटेक्चर, टेम्पल आर्किटेक्चर दो तरह का होता है, द्रविडियन टेम्पल होते हैं, नागरा टेम्पल होते हैं। नागरा टेम्पल आपका नॉर्थ में होता है, द्रविड़ा टेम्पल साउथ में होता है। एंड जो राम मंदिर अभी बनने वाला है वो कौन सी स्टाइल का होगा? नागरा स्टाइल का होगा।
Okay, and location of temple, अगर टेंपल की लोकेशन है तो वो टेंपल कहाँ पर है उसकी लोकेशन आपको याद रखनी है। एंड जैसे आपका यूपी के अंदर दशावतार टेंपल है, ठीक है, महादेव टेंपल आपका खजुराहो के अंदर है। खजुराहो कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। किस कौन से किंग ने बनवाया? खजुराहो के किंग कौन थे उस टाइम पे? चंदेल शासक थे जब वो जब वो टेंपल बना। एंड कोणार्क टेंपल है, सन कोना कोणार्क टेंपल कहाँ पे है? उड़ीसा के अंदर है। किसका टेंपल है वो? सन टेंपल है। जगन्नाथपुरी का टेंपल, ठीक है, कलिंगा टेंपल है, जो स्टाइल है जगन्नाथ टेंपल की वो कलिंगा आर्किटेक्चर है। ये सब चीज़ें याद रखनी है। रॉक कट केव्स होगी, रॉक कट केव भीमबेटका मध्य प्रदेश के अंदर सबसे पुरानी केव्स के केव में से एक है वो, ठीक है, बहुत सारी केव्स हैं वहाँ पे। इंडियन पेंटिंग होगी, इंडियन पेंटिंग के अंदर कौन कौन सी होती है? इंडियन पेंटिंग एक फेमस पेंटिंग है आपकी एम एफ हुसैन की हॉर्स वाली पेंटिंग आपने देखी होगी। और एक बानी ठानी पेंटिंग है किशनगढ़, किशनगढ़ की, okay, Kishangarh Rajasthan. M F Husain की आपको पेंटिंग याद रखनी है क्योंकि ये क्वेश्चन कभी कभी आ जाता है। एम एफ हुसैन की हॉर्स हॉर्स वाली पेंटिंग किसकी होती है? एम एफ हुसैन की होती है। उसके बाद आपका बुद्धिज़्म, जैनिज़्म है। बुद्धिज़्म किसने बनाया? ठीक, बुद्धिज़्म किसने बनाया था बताओ आप कमेंट बॉक्स में। जैनी बुद्धिज़्म की पहली संगीति कब हुई थी, लास्ट संगीति कब हुई थी? जैनिज़्म जैनिज़्म के प्रथम तीर्थकार कौन थे, लास्ट तीर्थकार कौन थे, इनके प्रमुख तीर्थकार कौन थे, वो सब चीज़ें आपको याद करनी है। इनकी संगति कब कब हुई थी, कहाँ कहाँ हुई थी, वो याद रखना है। चौथा आपका इंडियन डांस है। इंडियन डांस में क्लासिकल डांस, कितने तरह के क्लासिकल डांस होते हैं, क्लासिकल डांस कौन डिसाइड करता है? सही संगीत नाटक नाटक अकेडमी डिसाइड करती है। और क्लासिकल डांस आठ तरह के होते हैं, ये आपको याद रखना है। Indian literature में दो लैंग्वेज आपको याद रखनी है, ब्राह्मी प्राकृत, इसका इंपॉर्टेंस क्या था Indian literature में, ये याद रखना है। All important architecture of India, their maker, Taj Mahal किसने बनवाया, रेड फोर्ट किसने बनवाया, कुतुब मीनार किसने बनवाया और कब बनवाया, ठीक है। इसके बाद आपको याद रखना है हार्मोन्स और उनकी ग्लैंड, मतलब किस ग्रंथि से कौन सा हार्मोन बनता है, कौन सी ग्रंथि कौन सा हार्मोन बनाती है, ये याद रखना है आपको। आपकी मास्टर ग्लैंड पिट्यूटरी होती है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। विटामिन्स और उनके biological names, water water soluble vitamins कौन से होते हैं, सी और बी वाटर सॉल्यूबल होते हैं, बाकी के विटामिन फैट सॉल्यूबल होते हैं। अगर इनकी डेफिशिएंसी हो जाती है तो उनसे डिजीज़ कौन सी होती है, ये याद रखना है। Name of disease cause by bacteria, bacteria से कौन सी डिजीज़ होती है, वायरस से कौन सी होती है, प्रोटोजोआ से कौन सी होती है और फंगस से कौन सी होती है, ये आपको याद रखना है। इस पोर्शन के अंदर से भी आपका काफ़ी वेटेज कैरी करेगा। इस पोर्शन से करीब मान लो आपका आठ से दस क्वेश्चन इसके अंदर से आएंगे, ये तो ये पोर्शन मेजर पोर्शन है। Next, Indian history and freedom struggle. Freedom struggle आपका मॉडर्न के अंदर आ जाता है, ठीक है।
Freedom struggle आपका मॉडर्न के अंदर आ जाएगा, इससे पहले कि एंशिएंट और ये दोनों हैं, ठीक है। एंशिएंट कहाँ से है? ओल्ड स्टोन एज से छः सौ एडी, और मिडाइवल आपकी छः सौ एडी से सिक्सटीन हंड्रेड एडी। उसके बाद की जितनी भी हिस्ट्री आपकी इंडिपेंडेंस से पहले बची है वो मॉडर्न के अंदर आ जाएगी, ठीक है। एंशिएंट के अंदर आपको क्या याद रखना है? किंग के नाम याद रखने हैं, उनके जीते गए जगहों के नाम, कॉन्क्वेस्ट उनके याद रखने हैं, उनकी कैपिटल कौन कौन सी थी, जैसे सातवाहन की कैपिटल प्रतिष्ठान थी। गुप्ता एज को गोल्डन एज क्यों बोलते थे आर्किटेक्चर का, क्योंकि उस टाइम पे टेंपल बनना शुरू हुए थे, ठीक है, ये याद रखना आपको। मिडाइवल के अंदर इवेंट थे, कहाँ से होता है? सिक्सटीन हंड्रेड एडी से सिक्सटीन सॉरी सिक्स हंड्रेड एडी से सिक्सटीन हंड्रेड एडी तक आपका मिडाइवल काउंट होता है। उनके किंग के नाम, लास्ट किंग कौन था? Aurangzeb. Work and conquest, capital क्या थी उनकी, मेजर किंग कौन थे, जैसे आपका आगरा, आगरा किसने बनवाया था? इब्राहिम लोदी, ये आपको याद रखना। पृथ्वीराज चौहान के टाइम पे बैटल करे थे, पृथ्वीराज चौहान ने कौन से थे? तराइन का बैटल था, मोहम्मद गौरी से बैटल करा था इक्यानवे और बानवे के अंदर तराइन का बैटल, ठीक है। बानवे का बैटल हार गए थे, इक्यानवे का जीते थे। महाराणा प्रताप हल्दीघाटी युद्ध किसके साथ लड़ा था? अकबर के साथ लड़ा था, और अकबर के सेनापति कौन थे? मानसिंह थे उस टाइम पे। और हल्दी घाटी का बैटल अकॉर्डिंग टू जो फैक्ट्स हैं, महाराणा प्रताप हार गए थे, अकबर जीते थे। एंड बाबर के जितने भी बैटल है, बाबर ने बहुत सारे बैटल लड़े थे, इनके बैटल आते हैं। और इनके वर्क, इन्होंने क्या क्या करवाया था। सबसे पहले तोपों का इस्तेमाल बाबर ने करा था, ये आपको याद रखना है। जहांगीर, जहांग अब ये एक एम्पायर स्टेबलाइज करके दिए गए, तो उसके बाद ये डेवलपमेंट करेंगे। जहांगीर और शाहजहाँ ने डेवलपमेंट करा था। जहांगीर की, जहांगीर के टाइम को एज ऑफ पेंटिंग बोलते हैं, शाहजहाँ को एज ऑफ आर्किटेक्चर बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि जहांगीर के टाइम पे बहुत सारा पेंटिंग, पेंटिंग इन्होंने इंप्रूव करवाई थी। मिनिएचर जो पेंटिंग होती है वो बहुत इंप्रूव हुई थी इस टाइम पे। शाहजहाँ के टाइम पे आर्किटेक्चर इंप्रूव, इंप्रूव हुआ था, जैसे कि आप जानते हैं इन्होंने पिकॉक थ्रोन बनवाया था एंड, एंड मयूर सिंहासन बनवाया, सॉरी मयूर सिंहासन एंड आपका ताजमहल बनवाया था। ताजमहल तो एक सेवन वंडर्स में से एक है। मॉडर्न इंडिया के अंदर मॉडर्न इंडिया भी काफ़ी वेटेज कैरी करता है। ब्रिटिश इंडिया एक्ट है इसके, कि मॉर्ले मिंटो एक्ट कब आया था, okay, government of India act कौन कौन से थे, एंड अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, ठीक है, वो इसके अंदर याद रखना है आपको। And major leader names, moderates leader कौन थे? Gopal Krishna Gokhale, W C Banerjee, Dadabhai Naoroji, Dadabhai Naoroji moderates leader थे। एंड एक्सट्रीमिस्ट कौन थे आपके? एक्सट्रीमिस्ट थे बा, बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, ये एक्सट्रीमिस्ट के अंदर लाला लाजपत राय भी थे, लेकिन बाल गंगाधर तिलक का सबसे सबसे ज़्यादा नाम लिया जाता है। बाल गंगाधर तिलक ने कौन से सेलिब्रेशन शुरू करे थे?
लाला लाजपत राय कहाँ के नेता थे? पंजाब के थे, ये आपको याद रखना है। बाल गंगाधर तिलक महाराष्ट्र के नेता थे, ज्योतिबाई फुले महाराष्ट्र की नेता थी, ठीक है। मेजर मूवमेंट कौन कौन से हुए थे आंदोलन उस टाइम पे? नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट हुआ था, ठीक है। नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट के अंदर आपका सब ये असहयोग आंदोलन भी बोलते हैं, उन्नीस सौ बीस में हुआ था। मेजर इवेंट था, बहुत बहुत मास गैदरिंग हुई थी इसके अंदर। गांधी जी ने इसको शुरू करा था। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था, इसको सविनय अवज्ञा आंदोलन भी बोलते हैं। उन्नीस सौ इकतीस में गांधी जी ने शुरू करा था। गांधी इरविन पैक्ट हुआ था, उसके बाद गांधी इरविन पैक्ट में सिविल डिसोबीडियंस ये जो मूवमेंट था ये वापस ले लिया गया था। उसके बाद राउंड इसी दौरान राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी उन्नीस सौ इकतीस, तीस और बत्तीस में, ठीक है। तीस के अंदर तीस के अंदर कांग्रेस ने पार्टिसिपेट करा था, उसके बाद में दोनों में कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं करा था। मेजर इवेंट एक और हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड, ये कब हुआ था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। कहाँ पे हुआ था? पंजाब में हुआ था, ये आपको याद रखना, अमृतसर के अंदर। Next, physical social economic geography of India and world, geomorphology, origin and evolution of earth, की ओरिजिन कैसे हुआ, अर्थ कैसे बनी, ठीक है। नेबुला थ्योरी पढ़नी है इसके अंदर आपको, नेबुला थ्योरी पता होनी चाहिए। नेबुला थ्योरी का खाली बेसिक पता होना चाहिए, ज़्यादा आपको याद नहीं रखना, ठीक है। ओरिजिन ऑफ अर्थ जैसे आपका सिंपल पूछ सकता है कि इसमें से कौन सी थ्योरी ओरिजिन ऑफ अर्थ से रिलेटेड है, तो आपको नाम याद होना चाहिए बस। माउंटेन्स आपको पता होना चाहिए, फोल्ड माउंटेन और ब्लॉक माउंटेन कौन कौन से होते हैं, ठीक है। फोल्ड माउंटेन के अंदर बस आपको नाम याद रखना, फोल्ड माउंटेन में कौन कौन से हैं, ठीक है। जैसे हमारा हिमालय माउंटेन है वो फोल्ड माउंटेन है। हिमालय के अंदर सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, कौन सा पार्ट इंडिया के अंदर आता है हिमालय का, कौन सा पार्ट नेपाल के अंदर आता है, ठीक है। ये सब चीज़ें याद रखनी है। प्लेन्स हो गया आपका, प्लेट्यू हो गया, प्लेटू के अंदर डेक्कन प्लेटू है, डेक्कन प्लेटू में आ, काली मृदा पाई जाती है, ब्लैक सॉइल, ये याद रखनी है। अर्थक्वेक किस वजह से आता है, ठीक है, प्लेट की प्लेट के कोलिजन से आता है। जो अर्थ क्रस्ट की प्लेट होती है उनका कोलिजन होता है तो उसकी वजह से अर्थक्वेक आता है। सुनामी भी उसी की वजह से आता है जब ओशन क्रस्ट में कोलिजन होता है। क्लाइमेटोलॉजी, प्रेशर बेल्ट याद रखनी है, प्रेशर बेल्ट से आपको पता चल जाएगा। प्रेशर बेल्ट वैसे आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप पढ़ते हो तो आपको सारी चीज़ें ईजिली याद हो जाएंगी इस चीज़ को पढ़ने से, प्रेशर बेल्ट को। लेकिन अगर आप सिंपल भी पढ़ना चाहो तो हॉटेस्ट एंड कोल्डर एरिया सीधा याद कर सकते हो। मानसून कहाँ से स्टार्ट होता है इंडिया के अंदर, कहाँ पे ख़त्म होता है, ठीक है। रिट्रीट कब होता है, ऑनसेट कब होता है मानसून का, मतलब मानसून आता कब है और जाता कब है, ठीक है। और मानसून जब जाता है तो जाते जाते रेन होती है वो कौन से स्टेट के अंदर होती है, वो भी आपको याद रखना है, ठीक है। सबसे ज़्यादा रेन कहाँ पे होती है मानसून में, ये भी याद रखना है।
लोकल विंड्स के नेम, जैसे गर्मी में लू चलती है, गर्म हवाएं तो उसको लू बोलते हैं। क्लाइमेट चेंज क्यों हो रहा है, ठीक है, उससे सन का सन का जो वाटर लेवल है वो सॉरी ओशन का वाटर लेवल बढ़ रहा है, ठीक है। Oceanography, all ocean, sea, coast, strait names, ठीक है। कोस्ट नेम्स आपको याद रखने हैं, जैसे कोस्ट नेम इंडिया के अंदर कौन से है, मालाबार कोस्ट है, कोंकण कोस्ट है, कोरमंडल कोस्ट है, तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। सी है, सी सी के अंदर सी बस सी आप खाली नाम याद रखना है आपको। ओशन के अंदर क्या है, जैसे इंडियन ओशन के अंदर चैनल्स हैं हमारे, कि कितने डिग्री चैनल पे जो पास होता है, जैसे दो है, अंडमान निकोबार हो गया, उसके बीच में एक चैनल है टेन डिग्री चैनल, वो चीज़ें आपको याद रखनी है। चैनल मतलब एक पैसेज जहाँ से पास हो कुछ कोई भी चीज़ जैसे शिप वगैरह पास हो सकते हैं, एक पासेज वे होता है उस तरीके से। एंड सी रूट से आपको याद रखने कि इंडिया के अंदर जब वास्को डी गामा आया था तो कौन से रूट से आया था, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद सुएज़ कैनाल क्यों बनाई थी वो भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि सुएज़ कैनाल की वजह से रूट बहुत छोटा हो गया था। सुएज़ कैनाल का रूट आपको पता होना चाहिए, और जिस रूट से वास्को डी गामा आया था उस रूट का नाम भी आपको पता होना चाहिए। उस रूट का नाम मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए आप कि उस रूट का नाम क्या है जिस रूट से वास्को डी गामा आया था। मरीन रिसोर्सेज, मरीन रिसोर्सेज के अंदर सबसे मेजर रिसोर्सेज आपका पेट्रोलियम आता है। सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम कहाँ पाया जाता है ये भी आपको पता होना चाहिए। कोरल, कोरल क्या होता है, कोरल ब्लीचिंग क्यों इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कोरल ब्लीचिंग से क्वेश्चन क्यों आता है ये भी आपको पता होना चाहिए। इस थोड़े से फैक्ट को आप पता कर लोगे तो आपका पूरा ये topic क्लियर हो जाएगा। कोरल ब्लीचिंग, इंडिया के अंदर जो जो एंडेंजर्ड स्पीसीज है जो एक्सटिंक्ट होने वाली है World के अंदर, वो कौन सा कोरल है, फायर कोरल बोलते हैं उसे। उसके बाद बायोजियोग्राफी, बायोजियोग्राफी के अंदर आपका distribution and classification of soil, India के अंदर कौन सी सॉइल कहाँ पाई जाती है, काली मृदा है, काली ब्लैक सॉइल रेगुर भी बोलते हैं इसे, उसका इंपॉर्टेंस क्या है, और प्लेन के अंदर जहाँ पे नदियाँ बहती है वहाँ पे कौन सी सॉइल होती है, ये चीज़ पता होनी चाहिए आपको। इंडिया के अंदर प्लांट एनिमल कौन सा प्लांट एंड एनिमल कहाँ पाया जाता है, ये बहुत सारी बहुत easy होती है। अगर आप एक चीज़ें पढ़ना शुरू करते हो एक कोने से, इंडिया के एक कोने से पढ़ना शुरू करोगे दूसरे कोने तक ख़त्म करोगे तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा। फिर आपको बार बार किसी भी एग्ज़ाम के लिए पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको एक आइडिया हो जाएगा। तो आप जो भी चार ऑप्शन आएंगे उसके अंदर से आप सही टिक लगा दोगे, क्योंकि जीके आप रट्टा नहीं मार सकते। जीके के अंदर क्या होता है, जैसे आपके सामने क्वेश्चन आएगा आपके माइंड में उसका आंसर हिट कर जाएगा और आप उसका आंसर लगा दोगे।
सॉरी यहाँ पे मैंने फ्रेमिंग लिख दिया, ये फार्मिंग है। फार्मिंग के टाइप कौन कौन से होते हैं, वाइल्ड लाइफ, ओके, ये सब चीज़ें। Environment, environment geography, biodiversity, biodiversity का मतलब क्या होता है एंड बायोडाइवर्सिटी पूरे वर्ल्ड के अंदर कैसे फैली हुई है। बायोडाइवर्सिटी प्रोटेक्शन एक्ट इंडिया के अंदर कौन कौन से है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है इंडिया के अंदर 1972, उसके कंजर्वेशन के अंदर इंडिया के अंदर क्या है, नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है एंड बायोस्फीयर रिजर्व है। Biosphere reserve wild life protection act के अंदर नहीं आता, ये यूएन के, यूएन के फंक्शन के अंदर आता है। ड्रेनेज रिवर है, रिवर के अंदर हिमालय, हिमालय और पेनिनसुलर रिवर है। हिमालय रिवर कौन कौन सी है और पेनिनसुलर रिवर कौन कौन सी है वो आपको याद रखनी है। कौन सी सबसे लॉन्गेस्ट है, कौन सी कहाँ कहाँ से फ्लो करती है, कहाँ इनका ओरिजिन है, कहाँ से निकलती है और कहाँ जाती है, वो याद रखना है। इनका पाथ वैसे आता नहीं है। लेक्स कौन सी है, लेक्स आर्टिफिशियल लेक कौन सी है, नेचुरल लेक कौन सी है, फ्रेश वाटर लेक कौन सी है और सॉल्ट वाटर लेक कौन सी है। आजकल ये नहीं पूछा जा रहा कि इंडिया के अंदर सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक कौन सी है या साल्ट वाटर लेक कौन सी है, ये पूछा जा रहा है। कोई सी भी लेक का नाम दे दिया और वो पूछेंगे कि उसकी लोकेशन कहाँ है, तो आपको वो इसलिए इस वजह से आपको सारी लेक्स है जो मतलब प्रोमिनेंट लेक्स हैं, बहुत महत्वपूर्ण लेक्स होती हैं, बड़ी बड़ी लेक्स हैं, उनका नाम याद रखना है, या फिर जो करंट न्यूज़ में चल रही है उनका नाम याद रखना है, ठीक है, और उनकी लोकेशन याद रखनी है। Types of agriculture, intensive extensive, कौन दो एग्रीकल्चर होती है। इंटेंसिव, ये सीधा क्वेश्चन आएगा, ये नहीं पूछेगा आपसे इंटेंसिव एग्रीकल्चर क्या होती है, ये पूछेगा कि इंडिया के अंदर कौन सी एग्रीकल्चर प्रोमिनेंट है, मतलब इंडिया के अंदर कौन सी खेती की जाती है, तो आपको इंटेंसिव लगाना पड़ेगा। एंड एक्सटेंसिव कहाँ पे होती है, जहाँ पे लैंड बहुत ज़्यादा है। हमारे इंडिया के अंदर लैंड इतना नहीं है पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग। अदर कंट्रीज़ के अंदर यूएस हो गया, उसके अंदर एक्सटेंसिव फार्मिंग की जाती है क्योंकि उसके अंदर लैंड बहुत ज़्यादा है। झूम कल्टीवेशन क्या होता है, ये ट्राइबल कल्टीवेशन होता है, इसमें लोग एक ये लैंड होता है उसके अंदर, उसके अंदर आग लगा देते हैं और उस लैंड को बिल्कुल साफ़ कर देते हैं, उसके बाद वहाँ पे खेती करते हैं, फिर उसको छोड़ देते हैं, अबेंडेंड कर देते हैं उसको, ठीक है, फिर कहीं और ऐसे यही सेम प्रोसेस करते हैं और ऐसी तरह से खेती करते हैं। टेरेस फार्मिंग आपकी माउंटेन्स के अंदर की जाती है, आपने देखा होगा, सीढ़ीनुमा खेती बोलते हैं हिंदी में। तो and types of crops, रबी, खरीफ और जायद। रबी क्रॉप, रबी क्रॉप कौन सी होती है, विंटर क्रॉप्स किसे बोलते हैं, समर क्रॉप इसका एग्जांपल है। रबी क्रॉप का मेजर एग्जांपल आपका गेहूं है, वीट। खरीफ क्रॉप का आपका मेन एग्जांपल राइस है, चावल, ओके।
Indian polity and governance, constitution, political system, structure. India का स्ट्रक्चर कैसा है? फेडरल विद स्ट्रॉन्ग सेंट्रल के साथ है हमारा, सेंट्रल के पास पावर ज़्यादा है। ये कहाँ से लिया है हमने? कैनेडा से लिया है। हमारे Constitution का ड्राफ्ट किसने करा? बी आर अंबेडकर, ठीक है। इंडियन Constitution के अंदर पार्ट्स कौन से हैं? Indian education, oh sorry, Indian constitution के अंदर पार्ट्स हैं, टोटल कितने पार्ट्स हैं? इंडिया इंडियन Constitution के अंदर शेड्यूल कितने हैं? प्रियम्बल में क्या क्या लिखा हुआ है? लिस्ट कौन कौन सी होती है? ये पहली लिस्ट होती है सेंट्रल, दूसरी स्टेट, तीसरी कॉन्करेंट। फंडामेंटल राइट्स कौन कौन से हैं? मेजर फंडामेंटल राइट्स याद करने हैं आपको, खाली ब्रीफ याद करना है, डिटेल में नहीं जाना। Okay, directive principle state policy क्या होती है? फंडामेंटल ड्यूटीज़ टोटल कितनी है, कब बनी थी, ओके, इनका पर्पस क्या है, उनका नेचर क्या है, मतलब जस्टिसेबल है या नॉन जस्टिसेबल है, ये याद रखना है आपको। सेंट्रल गवर्नमेंट, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है? लोकसभा होती है, इसके अंदर राज्यसभा होती है, prime minister leader of the house होता है, काउंसिल मिनिस्टर होता है जो प्राइम मिनिस्टर को असिस्ट करते हैं, ठीक है, एंड एंड प्रेसिडेंट होता है, वाइस प्रेसिडेंट होता है, स्पीकर होता है, और भी होते हैं, डेप्यूटी स्पीकर भी होते हैं। स्टेट गवर्नमेंट में क्या होता है? स्टेट असेंबली होती है जिसे विधानसभा बोलते हैं हिंदी में, स्टेट लेजिस्लेचर होता है जिसको विधान परिषद बोलते हैं। इन दोनों से मिलकर एक स्टेट की असेंबली होती है। किसी किसी में ही विधान परिषद होते हैं जो बिग स्टेट होते हैं, लेकिन स्मॉल स्टेट्स के अंदर खाली स्टेट असेंबली यानी विधानसभा ही होती है उसका। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ आपकी इलेक्शन कमीशन होगी, इसके इसके चेयरपर्सन कौन है? कैग हो गया, इसके चेयरपर्सन कौन है? अटॉर्नी जनरल हो गया, अटॉर्नी जनरल इस टाइम पे कौन है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के सीजीआई कौन है इस टाइम पे, ये आपको याद रखना है। यूपीएससी के चेयरमैन कौन है, एक्सेट्रा। इसके और भी होते हैं, उनको भी याद रखना है, उनके चेयरपर्सन याद रखने हैं खाली। Borrowed feature of Indian constitution, मतलब इंडियन Constitution के अंदर किस किस से, कौन कौन सी कंट्री से क्या बोरो किया है। Federal structure with strong central Canada से बोरो करा है। पार्लियामेंट सिस्टम आपका ब्रिटेन से बोरो करा है। डीपीएसपी जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसी है वो आयरिश है। कॉन्करेंट लिस्ट हमने ऑस्ट्रेलिया से ली है। फंडामेंटल राइट्स हमने यूएस से लिए हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसमें अलग अलग करके डिटेल में बताऊंगा, जो जो इसके अंदर मेजर टॉपिक्स हैं वो जो आते ही आते हैं उनके बारे में बताऊंगा जो करंट में चल रहे हैं। पॉलिटिकल पार्टीज़ होगी, अभी रिसेंटली बिहार में इलेक्शन चल रहे हैं, तो लोक जनशक्ति पार्टी आपने पढ़ा होगा कि लोक जनशक्ति पार्टी है वहाँ पे, लोक जनशक्ति, लोक जनशक्ति पार्टी किस किस अलायंस के अंदर आती है, एनडीए के अंदर आती है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसके प्रेसिडेंट कौन है, उनका सिंबल क्या है, National पार्टी है वो या स्टेट पार्टी है, National पार्टी क्या हो, कितनी National पार्टी है इंडिया के अंदर, सात National पार्टी है, पहले आठ थी, कौन सी हटी है अभी रिसेंटली, स्टेट पार्टी कौन कौन सी है, हमारे जैसे बिहार के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, बिहार में स्टेट पार्टी कौन कौन सी है, लोकल बॉडीज़ में पंचायत आती है, म्यूनसिपैलिटीज़ आती है, ये कौन से शेड्यूल के अंदर आती है दोनों, ठीक है। नाइन शेड्यूल के अंदर पंचायत आती है, टेंथ शेड्यूल के अंदर आपकी, सॉरी इलेवन शेड्यूल के अंदर पंचायत आती है, ट्वेल्थ शेड्यूल के अंदर म्यूनसिपैलिटीज़ आती है, ये आपको याद रखना है। इनको लोकल बॉडीज़ बोलती हैं और ये Constitution के अंदर मेंशन है। पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर पार्लियामेंट्री सिस्टम क्या होता है, हमारे इंडिया के अंदर पार्लियामेंट्री सिस्टम है, प्रेसिडेंशियल सिस्टम आपका यूएस के अंदर है, सेमी प्रेसिडेंशियल सिस्टम आपका श्रीलंका के अंदर है। तो इनके खाली कंट्री के नेम याद रखने कि इंडिया के अंदर कौन सा सिस्टम है, सीधा आएगा डायरेक्ट कि इंडिया के अंदर कौन सा सिस्टम है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है। यूएस के अंदर कौन सा है, प्रेसिडेंशियल है। और रिसेंटली सेमी प्रेसिडेंशियल सिस्टम जो यूज़ हो रहा है आजकल कहाँ हो रहा है, श्रीलंका के अंदर हो रहा है। ओके, इनके अंदर डिफरेंस वगैरह कुछ नहीं आएगा, सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा। Okay, next, General scientific and technology technological development including space and nuclear programme of India, Nobel prize. Okay, क्योंकि आपको पता है साइंटिस्ट साइंस के अंदर ही आपका नोबेल प्राइज़ दिया जाता है, एक पीस के अंदर भी दिया जाता है, लेकिन मेजर इसके अंदर नोबेल प्राइज़ साइंटिस्ट को ही दिए जाते हैं। तो नोबेल प्राइज़ आपको याद रखना है किस किस को कौन सा मिला और किस वजह से मिला, कौन से सब्जेक्ट में मिला, ये याद रखना आपको। न्यू टेक्नोलॉजी नेम जैसे आपका ब्लॉकचेन आ गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया। ब्लॉकचेन आपका सिक्योरिटीज़ के अंदर यूज़ होता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो बहुत ही यूज़ है आजकल, जैसे आजकल फ़ोन के अंदर वायरलेस चार्जिंग आ रही है। ठीक है, इस चीज़ के इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना भूल गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में तो आप काफ़ी चीज़ें देख सकते हैं, आपके आसपास बहुत सारी चीज़ें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड होगी, आप उसको नोटिस करिए और आप इसको सर्च करिए, इसको पढ़िए, क्योंकि इसमें से एक topic आ सकता है। आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत चल रहा है और ब्लॉकचेन भी बहुत चल रहा है। ये, ये दोनों topic बहुत इंपॉर्टेंट है। एक topic और है थ्री डी प्रिंटर, ठीक है, थ्री डी प्रिंटर किस किस चीज़ में यूज़ हो रहे हैं आजकल, ठीक है। And new satellite, new launch satellites names, date, launching pad location, ISRO, all unit location. New launch satellite कौन सा सैटेलाइट इंडिया के अंदर रिसेंट लॉन्च हुआ है, आपको इसके अंदर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट topic बताता हूँ। जो इंडिया का इंडिजिनियस इंडियन मिशन है मैन इन Space, वो गगनयान जिसका नाम है, वो 2021 के एंड तक या 2022 में लॉन्च हो जाएगा। और रिसेंटली अभी इसमें क्या न्यूज़ आई है कि जो कंपनी है, रशिया की एक कंपनी है जो Space सूट बनाती है, उसने ही इंडिया, इंडिया के एस्ट्रोनॉट्स का Space सूट बनाया है। चारों जो पायलट हैं वो इंडियन एयरफोर्स के पायलट हैं जो पेलोड में बैठ के Space में जाएंगे। और जिस कंपनी ने इंडिया एस्ट्रोनॉट्स का सूट बनाया है, Space सूट, वही सूट वही उसी कंपनी ने जो फर्स्ट मैन इन Space था गागरिन, उनका भी सूट बनाया था। वो सूट वहाँ पे अभी तक रखा हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है।
उनकी अभी ट्रेनिंग चल रही है, जैसे उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होएगी, ये भी ये प्रोग्राम बीच में होल्ड हुआ था, लेकिन उसके बाद इसको कंटिन्यू कर दिया गया, क्योंकि ये ये जो प्रोग्राम है डेडलाइन पे कंप्लीट करना है इंडिया गवर्नमेंट को, क्योंकि जो जब सेवेंटी फाइव ईयर्स कंप्लीट हो जाएंगे इंडिया के, सेवेंटी फाइव ईयर्स इंडिपेंडेंस के, तब ये प्रोग्राम लॉन्च होगा। तो आप काउंट कर सकते हैं नाइनटीन फोर्टी सेवन से टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के अंदर सेवेंटी फाइव ईयर्स कंप्लीट हो जाएंगे और इंडिया एक अचीवमेंट करेगा कि फर्स्ट मैन इन Space, वो भी इंडिजिनस प्रोग्राम के through. First man in space India का कौन था? राकेश शर्मा थे, वो रशिया से गए थे, लेकिन वो इंडिया इंडियन प्लान नहीं था, इंडियन मिशन नहीं था वो। एंड इसका सेकंड topic है न्यूक्लियर प्लांट, लोकेशन इंडिया, जितने भी न्यूक्लियर प्लांट है लोकेशन इंडिया, लेकिन दो तीन ही याद कर लो आप, दो तीन गुजरात और महाराष्ट्र के अंदर जो है बस, और बाकी याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो चल नहीं रहे आजकल। जो topic करंट में चल रहे हैं वो है काकरा पावर प्लांट, पावर प्लांट जिसका जो तीसरा प्लांट है, उधर चार प्लांट है, ऐसे करके आप नेट पे देखोगे तो इस तरह से इंटरनेट पे आपको चार प्लांट दिख जाएंगे, इस तरह से चिमनी टाइप ही होते हैं। तो दो तो क्रिटिकल स्टेज में थे, ठीक है, तीसरा भी क्रिटिकल स्टेज में आ गया है, ठीक है, चौथा नहीं आया अभी। जिसका तीसरा प्लांट है वो क्रिटिकल स्टेज के अंदर आ चुका है। क्रिटिकल स्टेज का मतलब क्या होता है कि वो अब इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना शुरू कर गया है, ठीक है, उससे इलेक्ट वो इतनी पावर जनरेट कर रहा है कि उससे इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं हम। और वो प्लांट कहाँ पे है? गुजरात के अंदर है। और न्यूक्लियर प्लांट के बारे में एक और इन्फॉर्मेशन है जो आपको पता होनी चाहिए कि न्यूक्लियर प्लांट जो होते हैं वो फ्यूजन पे वर्क करते हैं। फ्यूजन का मतलब क्या होता है? टूटना, ठीक है। फ्यूजन का मतलब होता है जुड़ना। जो हमारे सन पे होता है, सन पे कौन सा रिएक्शन होता है? सन पे रिएक्शन होता है न्यूक्लियर फ्यूजन। वहाँ पे दो हाइड्रोजन मिलके एक हीलियम बनाते हैं। लेकिन जो हम न्यूक्लियर पावर, पावर प्लांट के अंदर टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं वो हमारी फ्यूज़न होती है, उसके अंदर हम ब्रेक करते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। So guys this was the half syllabus of NTPC general awareness. I hope कि आपका हाफ syllabus आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, क्योंकि इसमें मैंने काफ़ी मेहनत करी है आपको समझाने के लिए कि आपको पूरा अच्छी तरह समझ में आए। So guys this was my channel Study Structure. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो ला-, इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करो, शेयर करें। Thank you guys.